How friends, कैसे हैं आप? I hope you good and fine. आज की बात करेंगे आप अपनी FD को कोर्ट में जो सबमिट करी गई है उसको कैसे वापस ले सकते हो। यानी कि आपने अपनी FD को किसी की जमानत में कोर्ट में रखवाई है और आपका केस ख़त्म हो गया है, तब आप उस FD को कैसे अपने पास जो है वापस लोगे, आपको क्या करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात यह है कि जब आप भी कोई भी अपना डॉक्यूमेंट जो है एज ए जमानत के तौर पर कोर्ट में लगाते हो तो कोर्ट वो अपने पास रख लेती है। FD अगर आप लगाओगे तो FD की ओरिजिनल कॉपी जो है कोर्ट अपने पास रख लेगी और अपनी जुडिशियल फाइल में लगाएगी। जमानत में डॉक्यूमेंट रखने का यही सिर्फ और सिर्फ आ, कारण होता है कि जो व्यक्ति किस जिसकी जमानत दी जा रही है वो व्यक्ति भाग ना जाए, इसीलिए उसका जो उसकी जमानती से एक डॉक्यूमेंट ले लिया जाता है। अब क्या कोई व्यक्ति अपनी खुद की जमानत दे सकता है, यानी कि उसकी खुद की प्रॉपर्टी की खुद की जमानत दे सकता है? नहीं दोस्तों, कोई भी व्यक्ति अपनी खुद की प्रॉपर्टी के लिए खुद की जमानत नहीं दे सकता। ओके, सो उसको अपनी किसी रिश्तेदार, किसी फ्रेंड की ही प्रॉपर्टी चाहिए होगी, चाहे उसकी रजिस्ट्री हो, चाहे उसकी फ़र्द हो, चाहे उसकी FD हो, तभी उसकी जमानत होगी। सो दोस्तों, अब जो हमारा मेन क्वेश्चन था कि आपकी FD कोर्ट में पड़ी है, आप उसको कैसे लोगे। देखिए दोस्तों, जिसके नाम से FD है उसके नाम से कोर्ट में Application लगेगी कि वो क्या चाहता है, वो जो है अपनी FD को वापस लेना चाहता है क्योंकि केस ख़त्म हो चुका है। देखिए दोस्तों, केस ख़त्म कैसे हो सकता है? अगर आप केस को वापस ले ले लो तब भी केस ख़त्म हो जाएगा, या फिर कोई व्यक्ति केस जीत गया हो, उसका अपील टाइम जो है वो ख़त्म हो गया, तब भी जो है केस वापस हो सकता है। सो, दोस्तों, जब किसी व्यक्ति ने केस वापस ले लिया है तो उस जो Application लगेगी उसमें लिखेगा कि केस वापस ले लिया गया था, ओके, इस तारीख को केस लगा था, इस तारीख को डिसीज़न आया है, तो केस वापस ले लिया है, तो अब मुझे जो है अपनी FD की कॉपी वापस दी जाए। ये केस दोस्तों हमेशा और हमेशा जिसके नाम से FD है उसकी तरफ से लगेगा, ना कि उस व्यक्ति की तरफ से जिसकी उसने ज़मानत दी है। दूसरी बात दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति केस जीता है या फिर कोई व्यक्ति केस हारा है, इस केस में अपील टाइम के निकलने के बाद ही जो है व्यक्ति कोई व्यक्ति जो है कोर्ट में Application डाल सकता है FD वापस लेने के लिए। अब अपील टाइम जब निकलेगा तब भी वो व्यक्ति के, के वो व्यक्ति जो है अपनी Application लगा सकता है FD वापस लेने के लिए कोर्ट में।
अब दोस्तों क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे? सबसे पहले डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होगा FD की कॉपी। अगर आपके पास FD की कॉपी नहीं है तो Court में अप्लाई कर दीजिए, सर्टिफाइड कॉपी अपनी FD की निकलवा लीजिए, आपका आधार कार्ड लगेगा, साथ में उस वो ऑर्डर लगेगा जिसके थ्रू जो है, जो ये कहता हो, जज का ऑर्डर ये कहता हो कि ये केस ख़त्म हो गया है या फिर ये केस को वापस ले लिया गया है, वो ऑर्डर लगेगा, तब आपको जो है वापस मिल जाएगी आपकी FD. Court में केस चलेगा, जज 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 साहब जो हैं Court में FD जो आपने Application लगाई होगी FD की वो अलाउ कर देंगे, फिर आपको जो है FD मिल जाएगी। अपने जो भी एलमद रहेगा, जो भी रिकॉर्ड सारा देखता है, उसके पास जाकर वो Application जो भी अलाउड करी गई उसका ऑर्डर लेकर जाकर आप जो है FD ले सकते हो। सो दोस्तों ऐसे FD आप अपनी Court से जिसके जिसमें कि FD को एज ए ज़मानत दिया गया है, आप Court से वो वापस ले सकते हो। अगर आपको कोई भी फिर भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स जाकर कमेंट करें, मैं आपके कमेंट का ज़रूर आंसर करूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।